जादों की बाते तस्पीरों के संग आभाजों के धन तीस साल की दगन नक्षे आई नाए फंग बी टीवी का सफर पहुचा है गर-गर पी टीवी का सफर 1970 ता 1974 पी टीवी एक मुसलसल सफर है नई मनजलें नई मुसाफ़तें नई जहतें इस सफर का पहला संगे मेल 1979 था 1964 से 1979 के दर्मियानी अरसे में पाकस्तान में पी टीवी की बुनियाद रखी गई लाहर, ढाका, रावलपिंडी, इसलामबाद और कराची में टेलिविजन स्टेशन काइम किये गए आज के फ्रोग्राम में 1970 से 1974 तक पी टीवी के सफर की सरकुजश्श्ट बयान की जाएगी इस मदद में पी टीवी ने अपनी बुनियादें उस्तवार की और आगे की संथ बड़ी तेजी से सफर शुरू किया इस दोरान पी टीवी ने नई रिवायात काइम की और नए संगे हाई मील ते किये 1970 में पी टीवी को पहला बैनल अक्वामी एजास मिला मुल्क के मशिर्ख हिस्से में जो तूफान आया उसकी अक्सबंदी पी टीवी के जैली दारे ATS यानि एशिन टेलिविजन सर्विस ने की इस पाकिस्तान साइक्लोन नामी इस फिल्म को नवंबर में मनाकिदा वर्ल्ड न्यूस फिल्म फेस्टिवल लंदन में एवार्ड दिया गया पाकिस्तान तरकिपजी मुमालिक में अपनी नौयत का ये एवार्ड हासिल करने वाला पहला मुल्क था इसी साल 12 अक्तूबर से टेलिविजन सेट पर लाइसन्स फीस नाफस की गई घरेलो टीवी सेट्स के लिए 50 रुपे और तजारती टीवी सेट्स के लिए 200 रुपे साल आना लाइसन्स फीस की वसूलिया भी शुरू हुई पचास रुपे यूँ तो बहुत बड़े रकम नदर आते हैं लेकिन जरा इसकी अगर आप इसे तक्सीम करें दिनों पर तो यकीन कीजिए आप भी शाब कर लिए तो बड़ा मामूली साथ में आठ्वें का यसाब है कि सोना टेड़ी पैसे रोजाना 1970 में पाकस्तान में पहले आम इंतखाबात का साल था तवील मार्शलो के बाद मुल्क में जम्हुरियत के कुमलाए हुए पौदे की दो बारा आबियारी करके इसे एक शजर सायदार बनाना था पी टीवी ने मुल्क में जम्हुरियत के फरोग के लिए एक अहम केडार अदा किया अभी पाकस्तान में टेलिविजन की ओम सिर्फ छे बरस हुई थी लेकिन इसने एक तरक्याफ़ता मुल्के टेलिविजन की तरह नई रिवायतों की बन्याद डाली 1970 के आम इंतखाबात से कबल मुल्क की तमाम अहम सियासी जमातों के रहनमाओं को टेलिविजन पर इधार ख्याल का मौका दिया गया आवाम ने पहली बार तमाम मकतब फिक्र के रहनमाओं को अलेक्टरोनिक मीडिया पर अपने इंतहाई करीब महसूस किया मुल्क में कौमी असेंबली के इंतखाबात 7 दिसम्बर 1970 को सुबाई असेंबियों के इंतखाबात का इनकाद 17 दिसम्बर को किया गया टेलिविजन ने 7 दिसम्बर की शाम से इलेक्शन की खुसूसी निश्याद का आगास किया जो 8 दिसम्बर को कौमी असेंबली के आखरी नतीजे के एलान के बाद इकताम पजीर हुई इस दोरान नाजरीन को ताज़तरी नताइज और सियासी तजसें के साथ साथ बिलचस्प तफरीही प्रोग्राम भी दिखाई गए उस वक्त टेलिविजन के वसाइल इंतहाई महदूद थे छैसो से ज्यादा अफराद की शवरोज काविशों के नतीजे में इलेक्शन सत्तर की नश्रियात अवाम तक पहुचाई गए जिसे अवाम ने बेहत सराहा शहरों गजबों और दिहातों में जहाँ जहाँ तक टेलिविजन की रसाई थी वहां रद जगे हुए 16 दिसंबर 1971 मुल्की तारीख का सिहत तरीन दिन था आहनी हातों ने अपने प्यादों को इस्तिमाल करके बिसात उलड़ दी मुल्क का मश्रकी बाजू हमसे जुदा कर दिया गया हर शख्स जखम जखम था इस दोरान मलक तरनम नूर जहानी लाहौर टेलिविजन स्टेशन पर खुसूसी नगमात रिकॉर्ड कराए तारीख के उस नाजब दौर में पी टीवी ने कौम का मुराल बरंद करने में इंतहाई अहम किरदार अदा किया 20 दिसंबर 1971 को जनाब जुल फकार अली भुट्टो ने मुल्क के नए सदर के उहदे का हलफ उठाया नई हकूमत ने PTV के प्रोग्रामों में नई तबदिलियां करने का बीड़ा उठाया दिसंबर 71 ही में पीर की छुटी खत्म की गई इस तरहा हफते के सातो दिन नश्याद शुरू हो गई असलम अजर यकुम जनवरी 1972 को PTV के नए मैनेजिंग डारेक्टर मुकरर किये गए तो मेरा ख्याल में सन 72 के बाद जो सबसे बड़ा बड़ी कामियाबी थी हमारी और जो पालिसी हमारी सबसे ज्यादा एहमियत और तरजी रखती थी वो थी टेलिविजन पाकिस्तान टेलिविजन कॉर्पोरेशन के अंदर तालीमी टीवी का शुबा जो है उसका आगाज करना और इस शुबे ने बहुत अच्छा काम करके दिखाया जाहर है कि अब्तिदा थी और तज्रूबा था और हमें खुद सीखना था लेकिन तालीम बालगां के शुबे में खांदगी के सिलसले में टेलिविजन ने बहुत अच्छा काम करना शुरू किया हालात हाजरक शुबे को जदीद सहुलियात से आरास्ता किया गया पी टीवी के प्रोग्रामों की बेन अक्वामी सता पर पजीराई बढ़ने लगी इससे कबल दिसंबर 1971 में अलिफ नून दुबारा शुब किया गया और ये दुबारा भी पसंदीद्गी में तमाम प्रोग्रामों पर बांसी ले गया युनियन का और यार कि इन चक्करों में पूर रहा है ख़दा का वास्ता ये बहुत खार होता है इसकाम में आदमी ने ने अलम इमान से उन्होंने मुझे खुद का आया देखना वो कहता है कि पहले जो लीडर थे ना वो बड़ी बे इमानिया करते थे अब मज़ूरों के बारे में कभी सोचते हैं तो आपना किस वास सोचते है ये भी तो सोच ओ यार अगर मैं सदर बन गया ना तो इमान से में बेमानी नहीं होने दूँ है आद्गा अच्छा एमान से हमारा मुल्क जाए हुशहाल हो जाएगा और हम खुश्गार्जिन की ब मकामी फिल्मी सनद की होसला वजाई के लिए पाकिस्तान फिल्म प्रोडीसर्स एसोसियेशन के तावन से पहले पी टीवी फिल्म एवार्ड का इहत्मान किया गया सुसराल 1972 की बेहतरीन फिल्म करार दी गए इस फिल्म को 20,000 रुपए बतौर इनाम दी गए ये फैसला फैज अनुत फैज, तजीन फरीदी और सफदर मीर पर मुश्तमल कम्याटी लिए किया 1972 में 21 से 29 दिसंबर तक पी टीवी ने अपनी तारीख का पहला जशन तमसील मुनकिद किया पहले पी टीवी जशन तमसील में मुखतलिफ शोगों में इनामात हासिल करने वाले अफराद के नामों का एलान 11 जनवरी 1973 के हुआ नुमाया इनामात की तफसील ये है बेहतरीन ड्रामा निगार अहमत शमीन ड्रामा सीप समंदर और साहिन रावरपंडी इसलामबाद मरकज बेहतरीन पोडियूसर मुहसिन अली ड्रामा पद्छड के बाद कराची मरकज मार्च 1972 में खेलों की दुनिया में एक नया कदम उठाया गया पी टीवी क्रिकेट ट्रॉफी ट्रूनमेंट के मैच कराची टेलिविजिन स्टेशन से बराहे रास नश्र किये गए बाद में इन मैचों के रिकॉर्डिंग लौहॉर और रावलपंडी इसलामबाद मरकज से भी पेश की गई आपका शायद किसी पर्चे में अभी पढ़ा एक सा फरनामा जिसमें आप में लिखा कि औरत को ताको बहुत पसंद है फिर औरते से जुटलाती क्यों है जिए मुहिएदीन शोग उन्ने सुबहाद का एक मारकज आरा प्रोग्राम था इस प्रोग्राम ने मुल्क में स्टेज शोज को नए साविय अता की आज भी पी टीवी के मुक्तलिफ स्टेज शोज में जिया महिएदीन शोग के असरात देखे जा सकते हैं और आज ली मौका मिल जाता है तो आप बेबाग ज़रूर हो लेकिन बेलगाम नहीं आजिस्ता आजिस्ता उसकी आदत भी परें आजिस्ता आजिस्ता हर चीज की आदत पड़ती है आपको एकदम से कोई चीज दे दी जाएगी तो जाहिरे आप बहुत बुरी तरह घबरा जाएं जाहिरे आपके कोई फिल्म कामियाब हो आपको हर तरम से पचासो एवार्ड मिल जाएं तो यकिन आपको खुशी के कुछ तो एक्साइब तो यह तो खुशी नहीं है भी भी कि आप बेलगाम हो जाएं आपको यह काम करें ज्यादा आगे बढ़के करें अब यह और बात है आपको खुशी के वो बेलगाम नहीं है लेकिन लोगों ने इतली बेलगाम संगए अच्छा यह नया पहलु है नहीं वो इसलिए कि हमारे बेबाग साहफत देखने के लोग आदी नहीं रहें अब जो देखते हैं तो बख़वाल आपके वो बेलगाम हो गये पिल्गों में जो कोलिज का माहौल और यूनिवर्स्टी का माहौल होता है इसके बारे में आपकर जाया एक कुछ मुशा厦ा है जानी बाच्छाब मक्ताब है यूदु इसमें आप भाइया फिल्म ले ले उसमें वो डॉक्टर्स होस्टिल दिखाया है रात के दो बजे तमाम डॉक्टर निया एफ्रन पहने होस्टिल में महवे रख से जब के देखते दोक्टर्स को मेरे खाल से गुन गुनाने की भी मैं खाल से मुझ्द फूरसत मिलती होगा ना के वो डॉक्टर निया जो जेरे ताली में लोगों पे गलत निया जाए दिल भी चाहता होगा रख सोगा नीस सौ बहटर में जिया महुद्दीन शो के कुल 15 प्रोग्राम टेली कास्ट किये गए इसे मुखतलिफ अदीबों ने तहरीर किया कुछ हरसे बाद ये कराची से लहौर मुंतकिल हो गया और वहां चंद प्रोग्रामों के बाद इसका नाम पिंडाल रख दिया गया सब आप ये बताईए कि जब ब्रेक फेल हो जाए तो गाड़ी कैसे रोकी जाए ये मैं इसलिए पूछ रहा हूं कि मेरे इंस्ट्रक्टर ने मुझे ये बताया था जब मैंने सीखी अगर आप ये यकीन कर लेंगे मैं सीखा हुआ लगता हूं तो उसने ये बताया कि डाड़ी को ब्रेक से रोको बिजली के खंबे से मत रोको इसलिए कि बिजली का खंबा अगर गिर जाए तो कुत्तों को बड़ी तक्रीफ होती है तो आप जब ब्रेक फेल हो जाए आपको तो उस वक्त के सदर पाकस्तान जनाब जल्फिकार अली भुटो ने 21 दिसंबर 1972 को लोहोड टेलिविजिन स्टेशन की नई अमारत का इफ़ता किया उन्होंने इस मौके पर कारकुनों से खताब करते हुए कहा कि आप टेलिविजिन में इस अहद के मुल्लिगी हैं आपको चाहिए कि महनत और उम्मीत का पेगाम सारे वतन में फैला दी 1972 में एक अहम पेशरफ इंजिनरिंग के शोबे में हुई इस डिविजिन को तीन जैली शोबों में तखसीम किया गया वो तीन शोबे ये हैं तहकीकी और तरक्की मनसूबे आपरेशन और देखभाल इन शोबजात के खयाम से इंजिनरिंग के शोबे ने बड़ी तेजी से तरक्की की उस जमाने में पी टीवी के तीनों मराकस पर रिकॉर्डिंग की सहुलत मौजूद थी टीवी के तमाम मराकस के दरमियान ओमी नश्रियाती राप्ते की शदीद जरूरत थी दूसरी सम्त मवासलाती जमीनी मरकस ना होने की वज़ा से बेरोनी दुनिया के टीन टी डिपार्टमेंट की कोशिशों से वजूद में आया अभी इसके बाकाइदा इफ्तिता में दो बरस बाकी थे कि दिसंबर 1972 में इस जमीनी स्टेशन का रापता कराची टेलिवीजन स्टेशन से कायम कर दिया गया इस तरहा बेरोन मुलक से मौसलाती सयारे के जरिये कराची में नश्रियात देखना मुम्किन हो गया 22 दिसंबर 1972 को आस्ट्रेलिया की शहर एडिलेक्ट से पाकस्तान और आस्ट्रेलिया की दर्मयान क्रिकिट टेस्ट मैच को मौसलाती सयारे के जरिये बराहरास्त कराची के नाजरें ने देखा उस रोज एक घंटे मैच दिखाया गया इस तरह पाकस्तान ने जनूम मश्रुके एशिया के इस पहले मुलक का इसाज हासल किया जिसका राप्ता मौसलाती सयारे के जरिये हुआ यूं खेलों के शायقین के लिए एक नई दुनिया दर्याफ्त हो गई उधर नौवे हजार जन्गी कैदी दुश्मन की तहवील में थे तीन जुलाई 1972 को सदर पाकस्तान और वजीर आजम भारत के दर्मियान शिमला मौहधे पर दस्तखत हुए इस मौहधे के बाद जन्गी कैदीों की वापसी शुरु हुई वहगा से बराहे रास्त प्रोग्राम दिखाया गया जन्गी कैदीों के इस काफले में पी टीवी के छे अफराद शामिन थे हालात के इन कैदीों ने कठन लमहात में भी अजब औ होसले नहीं आरे अकडबकर बी टीवी के पिदाई दोर का बहुत मकबूल प्रोग्राम था अब बताईए आप मैं बताऊ तीतर अकडबकर जो है उसमें अच्छी बात सिर्फ यह यही थी कि असलमाजर साब को उन्होंने जब एपॉइंट किया एमडी तो वो कराची से इसलामबाद जा रहे थे उन्होंने मुझे एरपोर्ट पर बुलाया एरपोर्ट पर तब आगे तक जा सकते थे और वो जो खारदार तार होती है उसके एर्दगिर्द से हमारी बात हुई मैंने का जी क्या चाहते हैं अब कहने लगे मैं एमडी होने जा रहा हूँ अकरबकर को जापान के शहर सपोरो में मुनाकिदा जापान प्राइस कॉंटेस्ट में खुसूसी इनाम दिया गया बच्चों के इस प्रोग्राम के प्रोडूसर मुनी जहाश हुई थी इन से मालूम करें कि बच्चों के प्रोग्राम की प्रोडूसर की क्या मुश्किलाथ होती है बच्चों के प्रोग्राम के प्रोडूसरों को मेरे ख्याल में दो मुश्किलाथ का सामना होता है पहली मुश्किल तो यह कि उनके पास जो उनका ओडियंस है या उनका जो वियूर है वो उनके सामने नहीं है कोई feedback का system नहीं है वो खुद हमसायों के बच्चों को जमा कर लें उनसे पूछ लें किसी स्कूल में चल जाएं या अपने बच्चे से पूछ लें बेटा मैंने प्रोग्राम कैसे किया वो तो जवाब मिल जाता है लेकिन जिस तरह एक ड्रामे के प्रोडूसर को या एक मौसीकी के प्रोडूसर को जवाब मिलते है या feedback मिलता है वो उन्हों नहीं मिलता है लहाजा मुझे ही महसूस होता था कि मैंने एक वैक्यूम में अपना प्रोग्राम करती थी और जो मेरे दिल ने कहा या मेरे दिमाग ने सोचा अगर अच्छा हो गया तो अच्छा हो गया अगर नहीं हुआ तो मुझे उसी का खुद ही हिसाब करना पड़ता था इस साल आराई से बच्छों के प्रोग्राम क्यों और कैसे सायरा के साथ ही बच्छों का खेल और तालियम ही बेश किये गए मार्च बहत्तर से आराई से लोग मुसिकी का एक दिल्चस्प प्रोग्राम लोग तमाशा शुरू किया गया इस प्रोग्राम की कम्पेरिंग अकसी मुफती और सलमा बेग ने की चन्द प्रोग्राम अजहर लोधी ने भी कीए इसे मुनतास मुफती तहरीर करते थे और प्रोडिऊसर सलाउदीन चौधरी और आजल खुर्शीर थे इस प्रोग्राम के जरीए बहुत से नए फंकार रुशनास हुए जिनमें नाही दख्तर भी शाम ना थी ऀाक दी नीरान मुई आक दी सासम भी आक दी मेरे वंगा देवो ने को आपो मैंनो तेरी साव वंगा वाला आनी गया 1978 में टेलेविजिन ड्रामे ने भी आला तख्लीगी रुआएत कायम की आठ अक्तूबर से उर्दू जबान के अजीम अफसाना निगार साधत हसन मंटो के अफसानों को मंटो रामा के उनवान से पेश करने का आखास किया गया मंटो का किर्दार SM सलीम ने कमाल नहीं हारत से अदा किया इसे ड्रामे करूप हमीद काश्मीरी ने दिया प्रोडिसर कवर आफ़ताब पहमत थे लेकिन पत्तियों को जमा करके एक सालिम पूल नहीं बना से गुर्बतें और फासले उनीस सौबहत्तर में आराई की सबसे मखबूल ड्रामा सीरियल साबित हुई ये रूसी अदीब आईवन तर्गनेफ के नौविल फादर एंड संड से माखूस थी साहरा कास्मी और राहत कास्मी इसके नुमाया फनकार थे इसकी ड्रामाई तश्कील सफधर मीर ने की हमारे यहां जस तरह पाबंदियां हैं मुख्तलिफ किसम की मौशरती पाबंदियां हैं रियास्ती पाबंदियां हैं और इस तरह बाज लोगों को अपने मफहूम पूरा वाज़ करने में मुश्किल होती है और टीवी में खास्तोर से ये बात हमारे सामने आई है इसके बावजूद पी टीवी ने ड्रामे के जिमन में बहुत तरक्की की है और इस तीस साल के अरसे में उन्होंने अपने आप को बहुत ही आला पाए का ड्रामा प्रोड्यूसर और ड्रामा लिखने वाला पेश करने की कोशिश की है तीन घड़े मुसम्मी इतिहाद तंजीम और यकीने मुहकम अता किये गए थे सो मदसे के नाहिंजार तालिब इल्मों ने आपस में लड़ जगड़कर इतिहाद के टुकड़े टुकड़े कर दिये इतिहाद के टुकड़े टुकड़े मौली साब ये इतिहाद के टुकड़े किसने की है मौली साब हाएं अरे खुदी तोड़कर पूझ भी रहा है चोरी उपर से सीना दोरी करिष्टिएर टुकड़े टुकड़े ये में हां काम चलीicamente मैं पतालग्ये डूवी आते चली आटे सभी मैं आपी चलागी रहाओ काल चलागी तेनो भी नहां लगते चलागी काल ते कदीव नहां दीर ऑज़ू नहां दीड़ू बस निकल जाएगी तेनों बड़े काले पई हो ये चलो वाई जल्जी कलो बस निकल जाएगी 1973 में पी टीवी एक नए एहद में दाखिल हुआ जनवरी में रुमानिया के सदर मिस्टर चार्ल्स शिस को पाकस्तान तश्रीफ नाए आर्ट जनवरी को उनके दोरे की रिपोर्ट मवासलाती सैयारे के जरीए बराहे रास्त रुमानिया भेजी गई इस तरह पाकस्तान जापान के बाद बर्याजम एशिया का वो दूसरा मुल्क बना जिसने मवासला के सेयारे के जरिये अपनी प्रोग्राम यॉरप भेजे 1973 में पी टीवी ने हच की नश्रियात मक्का से बराहरास टेलेकास्ट करने का आवास किया इसके वाद से ये सिलसला मुसलसल जारी है 1973 में टेलिवीजिन की नश्रियात का दाइरा बढ़ाने के लिए तीन नए बूस्टर्स नस्ब किये गए 1973 मुल्क की तारीख का एक अहम साल था उस साल एक अवामी आईन की तश्कील की जा रही थी पी टीवी ने आईन पर इधार ख्याल के लिए हिजब अख्तलाफ के रहनमाओं को भी दावत दी इस सिलसले में हिजब अख्तलाफ के रहनमाओं को टेलिवीजिन पर 9 घंटे से ज्यादा वक्त दिया गया पी टीवी की इन निश्रियात पर भारत के हिजब अगतलाफ के रहनमाओं ने अपनी हुकूमत से इहतिजाज किया कि पाकस्तान की तरह हमें भी टेलिविजिन पर अपनी राई के इजहार के मवाके दिये जाएं। चौदा अगस्त को मुलक में पहला मुत्तफ़का आईन नाफिस किया गया। पी टीवी ने तारीख बनने के इस अमल के एक एक लम्हे को अपने नाजरीं तक बराहे रास्त पहुँचाया। इस मौके पर नए आईन के तहट सदर और वजीर आज़म ने हलफ उठाया। 1973 ही से सहमाही प्रोग्रामों के लिए टेलिवेशन के आला होदेदारों की मीटिंग का आगास हुआ और इसमें मुक्तलिफ स्टेशन पर तैयार करदा पाइलिट प्रोग्राम दिखा कर उस सहमाही की प्रोग्रामों की मनजूरी दी गई एडिटर के ओधे पर फाइस की गए टास्कोर्ट से मेरे तालुक के दो हिस्से रहें एक इसकी रस्मी तश्कील से फॉरण पहले और दूसरा इसकी तश्कील के तक्रीबन एक साल बात तक पहले दोर में मैं और मुस्रिफदीन मरहूम इसमें शामिल थे इसमें हमने आईनी समझवते के बाद और मस्वद आईन की तैयारी के फॉरण साथ ही जो इतराजात पैदा हुए उठाए गए और जो नक्तचीनी हुई उनका जवाब देने के लिए सियासी रहनमाओं के इं परहला था इसमें जो टीम बनी उसमें तश्वील असन स्यद अथर विकारजीम जहिर जावेद और नईयर नदीम शामिल थे इसमें जो प्रोग्राम किये गए वो शायद कुछ नाजरीन को भी याद हों कि वो इनारियों सियासी तर्जियों इंटर्वियों और आम इंसानी दिल्चस्पी के रिपोर्टों पर मुश्तमिल थे ये प्रोग्राम इतवार को जो छुटी का दिन होता था उन दिनों सुबा के वक्त दिखाए जाते थे और इस लिहाद से इनकी वीविंग हालात हाजरा के प्रोग्रामों में एक रिकार्ड की हैसित रखती है गोल्टोनाइट के उनवान से हालात हाजरा के एक बैनल अक्वामी मयार के प्रोग्राम का आखास हुआ गैर मुल्की मुश्रीन ने भी इसे बहुत सराहा मश्रुक वुस्ता की जंग के मनाजर की अक्सबंदी के लिए मुस्लिव दीन वरहूं और कैमरेमेन निसार मिर्जा पर मुश्तमिल टीम महाजे जंग पर भेजी गई इस टीम ने जंग की ताज़तरीन रिपोर्ट्स अपने नाजरीन तक पहुँचाई 1973 में पी टीवी और मौरिशेस ब्रोडकास्टिंग कंपनी के दरमयान प्रोग्रामों का तवादल शुरू हुआ और फिर वो वक्त भी आया जब मौरिशेस के टेलेवेजिन की 35 फीसद नश्रियाद पी टीवी के प्रोग्रामों पर मुश्तमल होने लगी 1973 में पी टीवी की दस्तावेजी फिल्म मौहिंजदारो दस सिटी डैट मस्ट नॉट डाई को दो बेन लग्वामी अवाड्स मिले मार्च अप्रेल में जर्मनी में मेरिट सेटिफिकट दिया गया इसके अलावा अगस्त के महले में एरान के शहर शीराज में मुनकिदा एशिया पैसिफिक ब्रोड़कास्ट यूनियन के शीराज फिल्म फेस्टिवल में सिल्वर मेडल से नवाजा गया 1973 में मुसीकी के कई प्रोग्राम पेश किये गए कराची से बज में लैला के अनवान से एक दिल्चस्प प्रोग्राम शुरू किया गया इसमें रूना लैला अपने फन का मजाहरा करती थी ये मुसीकी का पहला प्रोग्राम था जो किसी गुरुकारा से मनसूब हुआ इसके मेजबान मुजिक डारेक्टर सुहिन राना थे ये अमीर इमाम की काविश थी इसी साल के आखिर में पॉप म्यूजिक के प्रोग्राम संडे के संडे का आखास हुआ इसी प्रोग्राम से आलमगीर मतारिफ हुए जाया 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 मेह तमास मारा रसेलियम मेला 1973 में कराची मरकस से एक और मकबूल कोई शो शीशे का घर शुरू किया गया इसी साल शोखी तहरीर का आखास हुआ ये अदब से मतालब एक तफरीही प्रोग्राम था अश्वाक हमद में महफूज मामू के उन्वान से एक दिल्चस्प किरदार तखलीक किया ये अद़कार शखील का पहला सीरियल था लोग उस जमाने में एक खास बात मैं कहाना चाहूंगा के लोग जो काम करते थे जाए वो प्रडूसर हूँ जाए वो लिखने वाले हूँ जाए वो आर्टिस्ट हूँ उनके जहनों में कभी ये नहीं होता था किसा यए लोग आया पसंद करेंगे के नहीं लोग अपनी दानस्त में अपनी हैसियत के मुताबख पूरी कोशिश करते थे अकड़ बकड़ करने वाले शोयब हाश्मी अप सच गब करने लगे सच गब भी नाजरीन में बहुत मकूल हुआ ये पेशकर्ष मुनीजा हाश्मी की थी 25 दिसंबर से एक चेहरा कई चेहरे का आगास हुआ इस सिलसले में एहमद नदीम कास्मी के 17 अफसानों पर मुश्तमल 30 एकसाद तेलिकास की जई इसका अफ्तिताम 25 जुलाई 1974 को हुआ हिदायत मुसरत ठाकों ने दिया 1973 में रावल पिंडी इसलाम अबास से पहला खेल के उनवान से ड्रामे का एक तज्रबाती सिलसला पेश किया गया इसके जरिये नए मुसन्नफین दर्याफ्त किये गए इन प्रोग्रामों से टेलिविजिन को अमजद इसलाम अमजद और यूनस जावेट जैसे ड्रामा राइटर्स मिले 1973 में कराची से हसीन मुईन के पहले सीरियल शेह जोरी ने बड़ी मकबूलियत हासिल की ये सीरियल अजीम बेक चुखताई के नौवल पर मदनी थी अरे छूटे हैं पढले दर्या क्या क्या मूँ से फूल जड़ रहें इसी साल हसीन मुईन की किरन कहानी भी पेश की गई इससे अवाम ने बहुत पसंद किया इन दोनों सीरियल्स के प्रोडियोसर मुहसन अली थे सल्मान के अफिस की जमीन तो बहुत ही मजबूत है आप बहुत बुरे मैंने जब बाइस साल पहले अपना ठेल विजन का सफर सुरू किया था तो एक छोटे से ड्रामे से किया था अब इतिफाक की बात है कि उस वक तक उस हंदास के मजाहिया ड्रामे नहीं लिखे गए थे इसलिए वो क्लिक हुआ और लोगों को बहुत पसंद आया उसके बाद से मैंने लगातार सीरियल्स लिखी हैं और अब तक कोई मैंने 16 सीरियल्स टीवी को दी हैं अच्छी है बुरी और बात है कि जाहरे हर चीज़ आप अच्छी नहीं लिख सकते या दुनिया का कोई भी राइटर ये दावा नहीं कर सकता कि उसने जो कुछ भी लिखा है वो सबका सब बहुत ही आला तोर का था कहीं न कहीं कोई खामी कमी रही जाती है क्योंकि इनसान परफेक्ट तो होता नहीं तो 16 सीरियल्स जो मैंने दी हैं उसमें एक बात मैं जरूर कहूंगी कि मैंने टीवी को एक नया अंदास दिया है ये मेरा कॉंट्रिब्यूशन है टीवी के लिए जिस पर मुझे फखर है 1973 में कमाल एहमद रस्वी आपका मुखलिस बन कराए इसकी हिदायकारी के फराइस बख्तियार एहमद ने अन्जाम दिये पी टीवी का सफर पहुचा है गल-गल 1974 में पाकिस्तान ही नहीं पी टीवी ने एक नई तारीख रखन की पाकिस्तान ने 22 से 24 फरवरी तक दूसरी इसलामी सरबरा कॉंफरेंस की मेजबानी के फराइस अंजाम दिये इसलामी सरबरा कॉंफरेंस के लिए खुसोसी नगमा तर्तीब दिया गया इसे जमील الدین आली ने तहरीर किया और इसकी मुसीकी मेदी जहीर ने तखलीव की इसलामी सरबरा कॉंफरेंस के लिए पी टीवी ने अपने तमाम मराकिस से अहम हुनर्बंदों और टेक्निकी आलात को लोहर मुत्खिल किया तीन ओबी टीम्स तश्कील दी गए जो आठ अलेक्ट्रोनिक कैमरों पर मुश्तमिल थी इसके अलावा चार फिल्म यूनिट की खिद्मात भी हासिल की गए कौनफरंस से कबल पी टीवी के तीन मराकस के दरमयान माइक्रोवेव लिंक कायम कर दिया गया पी टीवी की नश्रियात मसलसल 40 घंटे से ज्यादा जारी रही इसलामी सरबरा कौनफरंस के हर हर लम्हे को कैमरों ने अपने नाजरीन तक बराहे रास्त पहुंचाया इसलामी सरबरा कौनफरंस के दरान में पी टीवी की नश्रियात इतनी मिसाली थी कि बेचतर मुल्की और गयरमल्की नामानिकारों ने अपनी रिपोर्ट्स के लिए टेलिवीजन ही की नश्रियात का सहरा लिया 1974 में दो नए टेलिवीजन स्टेशन के कयाम के बाद मुल्क के हर सूवे में टेलिविजन स्टेशन की तक्मिल हो गई कोईटा के केंटेरिया में वाके इस इमारत में आर्जी तोर पर टीवी स्टेशन कायम किया गया पी टीवी के क्याम की एन दस्वी सालगिरा के दिन 26 नमबर 1974 को कोईटा टेलिविजन की निश्वियात का आखास हुआ कोईटा टेलिविजन का इफ्तिता विफाकी वजीर जनाब अब्दुलहफीज पीरजादा ने किया इस मौके पर एक खुसूसी तक्वेब मनकट की गई जिसमें कोईटा टेलिविजन के क्याम के मकासित पर रोशनी डाली गई कोईटा में टेलिविजन सेंटर का क्याम उन बहुत बड़े बड़े कामों में से एक चोटा सा काम था जिसका वधार वजीर आज़म जूल फिखार अली भुटो ने बलूचिस्तान के एवाम से किया था पहले दिन नश्र होने वाला सबसे एहम प्रोग्राम लोग मेला था यह प्रोग्राम बराहे रास नश्र किया गया इसमें मुलके एहम लोग फनकारों के साथ साथ मकामी फनकारों ने भी हिस्सा लिया इसमें मुलके एहां यहां यह 74 में यह टेलिविशन स्टेशन गायम हुआ और इससे पहले यहां जो लोग मालूमात की हाद तक किसी ही हाद तक आप यू कहें कि सकाफ़त यह तारीख के हवाले से रेडियो से तो मानू स्टे ही लेकिन यह जाहर है कि देखने की चीज है और जहां हम जो चीज देखते हैं फिर उसे सुनते हैं उसकी कुबूलियत ज्यादा तीजी से होती है और उसके असस परजीरी में शिद्ध आती है कोईटा टेलिविजिन सेंटर का इव्तिता आप चब्विस नमंबर 1974 को हुआ तो पहला दू जो जाहिर है कि इव्तिताई तक्रीबात में बज़रा बागादा प्रोग्राम 27 नमंबर से शुरू हुए उस वत खालते हादा को प पार्डिंग ने होती थी लाइप प्रोग्राम होती था तो पहला प्रोग्राम करने का शराफ मुझे हासिल हुआ है कांपियर की ऐसी से धाई साल तक इस इसला जाई रहा हर चंद के हमारे लिए एक बिल्कुल नहा ताहिर बसा अब आईए फूलों के शहर पिशावर चलते हुआ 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 है टेलिवीजन जब नया नया आया तो इसमें एक ऐसी कशिश थी और ऐसा जादू था कि वो लोग जो शाम को घरों से बाहर रहते थे और देर से आते थे वो कमसकम वक्त पर घार आने लगे और यहां रुजहान ये था कि टेलिवीजन जस वक्त शुरू होता बिसमिल्ला होती उस वक्त से लोग चपक जाते और आखरी जब कौमी तराना नश्र होता उस वक्त तक बैठे रहते और यू जो ड्रामे या मुसीके के प्रोग्राम होते थे ज्यादतर ये दो प्रोग्र थे मुसीकी और ड्रामा ये कम चुलाए 1974 को पी टीवी ने आर्टाइबस और ओवर सीज रिलेशन डिविजन काइम किया इस डिविजन के क्याम से पाकस्तान और दीगर ममालिके टीवी नेटवर्क के दर्मियान इश्टरा के अमल में तेजी आ गई 1974 के वस्थी में पी टीवी ने नेशनल आर्किस्टरा काइम किया इसके सरबरा मुल्क के मशूर मुसीकार सुहिल राना मुकरर किये गए 15 सितंबर 1974 को इरान के दार्ल हकूमत तहरान में मुनकिदा एशियन गेम्स का फाइनल दो रवायती हरीफों पाकिस्तान और भारत के दर्मियान खेल लगया पी टीवी ने पाकिस्तान की दो सिफर से फता को बराह रास्त अपने नाजरीन तक पहुँचाया 30 अक्तूबर 1974 को जायर के शहर किंसाशा में मुहमद अली ने आटफे राउंड में जॉर्ज फो मैंन को नौक आउट करके अपने आनमी एजास का दिफा किया मैचून में जर्मनी के शहर मियुनफ में होने वाले प्री जेनिस्स में पी टीवी के ड्रामे पज़ड के बात को चौथा इनाम दिया गया इस ड्रामे को हमीद काश्मीरी ने तहरीर किया और इसके फ्रोडियोसर मौसिन अली थे मैं समझता हूँ के मैंने पी टीवी में सीरियल परड़क्शन में एक खात्रखा इजाफा भी किया और मेरा एक खात्रखा कॉंट्रिबूशन भी है लेकिन इसके सासाथ मैंने अलएदा अलएदा खेल भी किये जिन में पज़ड के बाद और खेत के थरियाली, किरदार, सरे फैरिस थे अलहंदुल्लाइ मुझे बैनुलक्पामी आवार्ड भी मिले हैं पीटीवे आवार्ड भी मिले हैं और दीगर इदारों ने भी मुझे साथ आठ एवार्ड दी हैं मैं खासा अपने आपको मुत्मेन महसूस करता हूँ 1974 में लहौर से बच्चों के कई प्रोग्राम पेश किये गए शुरु शुरु में बच्चों के सेश्चा में हमें बहुत परिशानी होती थी लोग बच्चों को नहीं भीच थे लेकिन हमने महौल ऐसा पैदा किया कि फिर वही वाल्दें अपने बच्चों को मेरे साथ पिंडी जाने के लिए भी भी दिया करते थे और कुराची के लिए भी रावल पिंडी इसलामबाद से बूजो तो जाने इस हफ़ते और इसलामी दुनिया ज्यादा नुमाया रहे इस हफ़ते में हालाते हासरा के सवालात स्कूल की दो टीमों से पूछी जाते थे इसी परस कराची से फिल्म स्टार कमाल ने कमाल शो का आगास किया ये शो बहुत मकूल हुआ इसे हमीद काशमीरी और अथर सिद्यो के तहरीर करते थे और ये पेशकश थी आफ़ताब अजीम की रावल्बंडी इसलामबाद से अगर इजासत हो शुरी हुआ इसे नाहीद न्याजी और उस्मान प्वीर जादा तहरीर करते थे इसकी प्रोडियूसर महरुख जुबैर थी 1974 मुसीकी के लिए मौसम बहार था अजम रुष्दी में एहमद रुष्दी के नखमात नश्र किये जाते थे तेरी कली में प्यारे ले आना जाना हमने छोड दिया दिल को जलाना हमने छोड दिया छोड दिया डॉक्टर अमजब परवेज और मुश्ताख आश्मी की जोड़ी पॉप स्टाइल में नखमा सरा होती थी निखार ने पी टी वी के मुश्चे के प्रोग्रामों को नया निखार अता किया बसमी रुष्टी संगत और निखार तीनों सूपर हिट प्रोग्राम रफिग वडाईच ने पेश किये दागतार ने दागतार ने 1974 में रावल पंडी इसलामबाद से मजाहिया ड्रामा स्रीज बी जमालों ने बड़ी मकबूलियत हासिल की इसे शहजाद खलील मरहूम पेश करते थे बी जमालों का किरदार शहजाद खलील की शरीके हैात बदर खलील ने अदा किया 1974 के आखर में टालमा दोल शुए हुआ है है कि अलगीत है क में इससे लगाइगा और तक आलमी साले और जो क्यों हाटव जो ळाना है आख यथा है कि इधर हुआ एक्टूबर को कराची से शौकत सिद्धी का शाहकार खुदा की बस्ती दोबारा शुरू हुआ यह पाच जनवरी 1975 तक जारी रहा जब से ये इंजेक्शन बंद हुएं तो मेरे सिहत में कोई फर्ख ने महसूस होता इस मुखालते में मत रहना एक रूस फट से मर जाओगी ये दिल की बीमारी मदाग नहीं खुदा की बस्ती शौकत सिद्धी का नावल वो नहत सिली की से पेश किया गया लेकिन वो मेरे खाल में मसलसल कई किस्तों में आया था उस से ये लोगों को ये शौक पैदा हुआ कि हम 13-14-14 किस्तों के ड्रामे लिखें खुदा की बस्ती से और अब आईए उन पांस साल के दोरान बी टीवी की तरफ्के का जायसा लेते हैं 1979 में प्रोबीसर, इंजीनियर और दीगर टेकनिक कारों की तादाद 238 थी जो 1974 में 901 तक जा पहुँची 1979 में मुल्क के एक करोड 23 लाख अफराद तक टेलिवीजिन की नश्यात पहुचाई जाती थी 1970 से 1974 तक पांच बरस के अरसे में दो नए टेलिवीजिन स्टेशन और चार नए बूस्टर्स के खयाम के बाद टेलिवीजिन की नश्यात 3 करोड 30 लाख आबादी तक पहुचने लगी इस तरह इन पांच बरसों में बी टीवी का दाइरा 2 करोड 7 लाख अफराद तक वसी किया गया 1979 में मुल्क की 27 आशारिया 08 फीसद आबादी तक टेलिवीजिन की रसाई थी 1974 में ये तनासुब बढ़कर 47 आशारिया 9 दो फीसद आबादी तक जा पहुचा 1979 में टेलिवीजिन की नश्यात का दाइरा 61,383 मुर्बा क्लो मीटर रखबे तक पहला हुआ था 1974 में ये रखबा वस्थ पाकर 1,31,313 मुर्बा क्लो मीटर हो गया 1979 के अख्तिताम तक पी टीवी की नश्यात 7,64 फीसद रखबे तक पहुचती थी 1974 में ये रखबा वढ़कर 16,33 फीसद हो गया 1979 में पी टीवी की आमदनी 11,62 मिलियन थी 1974 में आमदनी 27,89 मिलियन तक जा पहुची 1979 में इश्तहारात के लिए जो वक्त इस्तिमाल हुआ वो 635 घंटे था जबके 1974 में ये बढ़कर 691 घंटे तक जा पहुचा 1974 तक पी टीवी पर जिन पैलेंट्स ने हिस्सा लिया उनकी तादाद मजमुई तोर पर 2100 हो गई इनमें 826 अदाकार, 237 मसन्निफ और शायर, 219 उलमा और कारी, 202 हालात हाजरा और दीगर प्रोग्रामों के शुरका शामिन थे अब्तिदा में पी टीवी की नेश्यात का दौरानिया एक हफ़ते में 18 घंटे था जो 1974 तक बढ़कर 50 घंटे हो गया 1970 से 1974 के दौरान पी टीवी ने नई मन्जिलों की सम्त अपना सफर शुरू किया मुल्क में आने वाली जम्हुरियत के असरात टीवी प्रोग्रामों में भी दिखाई दिये पी टीवी ने मौसलाती सेयारे के जरिये राब्ता कायम करके एक नई दौराजा वा किया हालात हासरा और स्पोर्ट्स के प्रोग्रामों की बनियादे उस्तवार हुई नौजवानों के लिए पहली बार खुसूसी प्रोग्राम शुरू किये गए टीवी ड्रामे को नई जहत मिरी 1972 से इलाखाई प्रोग्रामों में इजाफा हुआ पी टीवी के प्रोग्रामों की बेनल अक्वामी पिजिराई का आगास हुआ और अब एक नया आस्मान पी टीवी के सामने था यादों की बाते तस्वीरों के संग आभाजों के धन तीस साल की लगन नक्षे आई नाए फंग बी टीवी का सबल पहुचा है गर-गर जिन्दगी के हर पहलू तो नुमाया यूं किया जौख शौख का हसी एक शहूर भी दिया ये शहूर ये सफर इसी तरह नए दिनों नए मुसाफते दिये रोशनी बना रहे रवात अबा रहे क्यों ही रवात अबा रहे झाली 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 झाल झाल